Bigg boss OTT show अब बड़ी कंट्रोवर्सी में फंस गया है। इस शो के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज हो गई है। इस शो पर इल्जाम है कि शो में बहुत ज्यादा वल्गैरिटी की जा रही है और सभी हदें पार हो चुकी है इस शो में। यही कारण है कि शिवसेना की पॉलिटिशियन मनीषा कायंदे ने bigg boss ott के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज की है। उन्होंने कहा है कि शो में वल्गैरिटी बढ़ गई है और अब ये शो बच्चे भी देखते हैं, ऐसे में ये शो समाज के लिए सही नहीं है। आपको बता दें कि ये कंट्रोवर्सी तब शुरू हुई जब bigg boss के घर के अंदर की एक video viral हुई। ये video armaan malik और उसकी वाइफ kritika की है और इस video में दावा किया जा रहा है कि अरमान और kritika ने bigg boss के घर में ही कैमरास के बीच सेक्स किया है और इसी की ये video सर्कुलेट की जा रही है। सोशल मीडिया पर ये video तेज़ी से viral हो रही है। हालांकि अरमान की दूसरी बीवी पायल जो घर के बाहर है, उसने दावा किया है कि ये video एडिटेड है क्योंकि video के अंदर जो लैंप दिखाया गया है वो लैंप bigg boss के घर में है ही नहीं। ऐसे में इस video पर विश्वास नहीं किया जाए। लेकिन अब कंप्लेंट दर्ज हो चुकी है। मुंबई पुलिस कमिश्नर को ये कंप्लेंट सौंपी गई है और इस शो को बंद करने की डिमांड की गई है। bigg boss ott के मेकर, शो के होस्ट anil kapoor और चैनल के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज की है और इस शो को बैन करने की डिमांड की गई है।